हलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल लोगडे स्टडी पॉइंट में तो देखो सबसे पहले आप क्या किया करें क्लास को सेर कर दिया करें ठीक है क्लास लेने से पहले ताकि आपके मित्रगणे उनके पास सूचना पहुंच जाए और जो भी क्लास नहीं ले रहे हैं नई क्लास ले रहे हैं येवाली क्लास कि क्लास है वो हमारे जो प्रिविज जो ट零े क्लास गा Counter हमों है वाल एक सटार्ट होने वाला है वहांना। को यह उप्सेट्स है तो उप्स हमुच्य ये умत हूंड है हम सब सेट्स ठीक है कि सबसेट्स आज आज हम बात करनी वाले केवाल इसी के उपर और मैने जो हमारी last videos ठीक है ना उसके बारे में उसमें मैंने देखो, आपको सेट्स के बारे में बता दिया था सेट्स क्या होते हैं सेट्स किसे कहते हैं सेट्स के उचित डेफिनेशन थी वो अलग थी ठीक है वो मैंने बताया फिर मैंने इसके बाद में आपको बताया कि यह जो सेट्स होते हैं ठीक है यह इसके कुछ टैप्स थे कुछ टैप्स आपको एक तूररे में बात के थी आपको एक त्समुझ के बारे में बात कि थी हमें चलिकश 2010 के बारे मिन बताया था झिसको फैस से प्तास्त कर थे इसके बाद वे पर में ये पर मित- की बारे में बताया था आप लोगों को parmiit. और अफ परिमित समुचे के बारे में बताया था इसके बारे में बताया था आपको समान समुचे तो इसकी बात हम कर चुके यहां तक हम यहां तक हम बात कर चुके रहले हैं कि यहां तक हमारी बात हुग तो हमारा हमें तक यह तो सब्सेट होता क्या सब्सेट किसे कहते हैं तो जैसा कि आपको नाम से लगी रहा होगा यह कि यह जो सबसेट है यह सेट से ही निकल किया आजाए एक तरिकाओं को यह जो उप्रसमुच्च है हमारा सेट से निकल कर आ यह टाइज तो कि नॉर्मल वाहसा में अगर हम बात करें जैसे कि आप लोग जैसे यह क्लास च। भरतपुर में है तो दो मैं बात करूँ आपको कि आप की भरतपुर में अनेक मकान हैं, भरतपुर की अंदर का अनेक मकान हैं ठीक है, और आपका मकान भरतपुर में है, तुर देखो कही न कही ये वाला है, इस से निकल के आया है ठीक है यह हमारा एक सेड्स है इस सेड्स से ही यह जो है हमारा यह उपसमुच्च यह निकल गए आया है तो यह हो गया हमारा उपसमुच्च है ठीक है तो समझें आए आपको समझी क्या है यह आप समझे नॉर्मल वसम समझा है आपको ठीक है न अभी देखो एक उचित उधारन और लेता हूँ मैं आपको जिससे आपका कंसेप्ट सारे सारे क्लियर हो जाएंगे देखो एक हम समुच्छ लेते हैं x एक हम लेते हैं y एक समुच्छ क्या है एक समुच्छ है आपके विध्याले में कुल विध्यार्तियों की संग्या या फिर आपके विध्याले में कुल विध्यार्तियों की संग्या आपके विध्याले में कुल विध्यार्तियों जो भी है यहाँ पे लिखना चाहो लिख लो जो भी कुल बिद्यारती ठीक इसके बाद में Y क्या है Y है आपकी कक्षा में यह आपकी कक्षा की बिद्यारती देखो यह दो बातें देखो X हमारा क्या है हमारे जो बिध्याले में हैं वो कुल स्टुडेंट्स हैं वो है यहां पर और वाई क्या है हमारी कक्षा की बिध्यारती है तो कही ना कही आपको यह नहीं लग रहा कि हमारी कक्षा की बिध्यारती हमारे बिध्याले की बिध्यारती हो में तो आएंगे सोचो आप यह जो हमारा यहां पर दे रखा है वाई आपकी कक्षा के बिद्यारती तो आपके कक्षा के बिद्यारती आपके बिद्याले के बिद्यारतियों में तो सम्मिलित हैं तो हम कह सकते हैं कि Y X का उपसमच्च है। उपकर गजाना कहीं जो भी हीं सब्सक्र, सब्सक्र है, तो कि यहां इसके अनुसार अठीक है इसके अनुसार परवाशे लेग सकते हैं कि वाई के प्रतिक अभयrav को वाई के प्रतिक अभयव वाई के प्रतिक अभया एक्स में विद्वाने X में बिद्वाने अत्य हम कह सकते है क्या अत्य हम कह सकते है कि Y X का एक उपसम मुच्चे है X का एक उपसम मुच्चे है देखू आया समझ मैं आपको मतलब अगर Y के पृतियक अभियव हमारे अगर X में बिद्वान है तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो Y है वो X में बिद्वान है यहां तक आपको समझ मैं आया हूँ कोई नहीं अच्छा अब इसको प्रदसन करने का एक एक प्रतिक चन्ने देखो जिसको अब देखो इसको किस प्रकार लिख सकते हैं यह इतनी बड़ी वासा है ना यह दो लाइन वाली वासा अगर हम एक चीज लिख दें यहां पर अर्थात लगाके अर्थात लगाके अगर हम ऐसा लिख दें य सबसेट्स औप एक्स य सबसेट्स औप एक्स ठीक हैं तो यहां पर यह जो है ना यह जो चिन्न है हमारा यह उपसमुच्च का है अब देखो या तो आप इसको बोल लो या तो आप यह बोल सकते हो या फिर आप यह जो लिखी हुई है इनको बोल सकते होग इसका मतलब यह हुआ कि पृतिएख अबयभ है वो एकस में बिद्द्वान है जितने बिद्द्वान है टीक है तो यहाँ से हम एक परिवासा लिखते हैं गला प्रिवासा लिखते हैं प्रिवासा क्या हो जाई हिया हमारी उप्सेट की ठॉक है यदी समुज्च एक यदी समुज्च एक प्रित्यक अवयव यहां प़े हमने दो समुज्च चाहिए हमारे लिए सबसेट के लिए हमें दो समुच्च चाहिए यदि समुच्च एक के प्रितेख अवियव समुच्च भी में बिद्दमान है समुच्च भी में बिद्दमान है तो हम कह सकते हैं कि समुच्च एक का उप समुच्च भी का उप समुच्च है यह परिवासा आप याद रखें अधार लगा के इसको आपको किस प्रकार प्रदास्षित कर सकते हैं यह की प्रतिक अभी यहाओं बी की अभी अभी कैसे लघ सकते हैं इसको यह सबसेट और भी इसको क्या वोलते हैं सबसेट्स ऑफ बी ठीक है तो यह आप नोट डाउन कर लें यह मैंने बताया था आपको उधारन के तौर पर क्या क्या होता है ठीक है न यह जो परिवासा मैंने दिया था यह ती इसलिए और यह जो है यह उचित परिवासा है आपको अगर एक्जाम में अभी कभी आपसे इसके बाद उप समुच्चे के कुछ तत्य से हैं तो आप नम्मरिंग करके भी कर सकते हैं या इस्टार मार्क करके भी उनको आप लिख सकते हो ठीक है तो एक बार और आपको रिवास करा राजिताओं में यदि दो समुच्चे दे रखे हैं हमारे जब एक अबियब की बात करें अब इस्टार मार्क करके आप लिख लो इश्ड़र मार करो यदी a subset of b ठीक है यदी a subset of b तो एक अभयाब a ले लिया हमने ये भी हम किसे बिलॉँ कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि ये जो अभयाब है ये b से भी बिलॉँ करेगा कह सकते हैं क्यों कह सकते हैं? देखो क्यों कि जो A है न ये B का ही समुच्छ है तो यदि A का एक अभियव A है क्यों शरी क्रता है है कि मैंने यहां पर क्यों लिखा कूंकि मैंने पहली secondo क्रेम Privileода है आपको यदि A जो भी है वो A से बिलॉंग करता है और A अगर B से भी बिलॉंग करता है ठीक है न तो हम इसको पता है किस प्रकार से प्रदर्शिद करेंगे तो इसको हम लिखेंगे यहाँ पे A subset of B यदि A belongs to A A belongs to A फिर यहाँ पे एक चिन करेंगे से तातपर्य है इसका मतलब हो गया से तातपर्य है A belongs to B ठीक अब देखो यहाँ पे मैंने एक चिन लेखा आपको यह वाला ठीक है इसका अर्थ होता है से तातपर्य है से तातपर्य है यह लिख लो गले आप से तातपर्य है ठीक है अच्छा इसको बोलते क्या है इसको बोलते हैं वन वे इंप्लीकेशन वन वे इंप्लीकेशन लेकिन यहीं अगर इसका इस टाइब से हो तो इसको बोल देंगे वे इंप्लीकेशन ठीक है यह वाले चलिए यह वाले जो मैंने लिख दी अब अगर हम इसकी बात करें इस अब इसको हम हिंदी में लिखना चाहें यह तो हमने प्रतिकों के रूप में लिख दिया यहां पर कि ए बी का उपसमुच्य है यदि उपसमुच्य है और ए कोई अब यब है यदि ए अब यह हमारा समुच्य A से बिलोंग करता है तो A अब यह हमारा B से भी बिलोंग करेगा ठीक है न तो देखो किस तो इसको कैसे लेखेंगे हम यदि समुच्य A समुच्य B का उपसमुच्य है अब यह हमारा यहां तक वाए अभी यह हम ने लाइन लिखिए यहां तक लिखिए ठीक है यह लाइन लिखिए यहां तक लिखिए इसके बाद लिखेंगे यदि अभियव A अभी-अभ झे क niche A का अभी उआ है समुझ्ये A का अभी उआ है देखो सब मैंने अभी यहां तक लिखा यदी के बाद मैंने यदी लिखा था यहां पर फिर मैंने लिखा देखो A belongs to A small A belongs to A इसका मतलब क्या लेखा अभियव ए समुच्य एका अभियव है इसके बाद में इसका क्या मतलब बताया इसका मतलब बताया से तात पर रहे है इसके बाद में लिखेंगे से तात पर रहे है से ताथ पर रहे है कि से ताथ परर है कि इसको चाह बिलेंगे अभी अभीव एव है कि अभीव ए शमुच्य बीक की अभीत अभ्यव है है ही वि का भीव यह है अंडरलाइन कर दो देखो मैंने अभी आपको बताया यदि हमारे दो समुच्चे हैं यदि हमारे दो समुच्चे हैं A और B और यदि A जो है A है वो subset है हमारा B का यदि A subset है B का और हम कोई एक अभिव ले लेते हैं small a यदि small a अब यह हमारा समुच्च a से संबंद रखता है या a में belongs करता है तो इसका मतलग यह हुआ कि वो अब यह b में भी बिद्वानी क्योंकि वो b है उसी का तो समुच्च है ठीक है ना जैसे देखो एक example के तौर पर अब बता देता हूँ आपको यह आपको note करना है ठीक है इसके बाद में एक example ले लेता हूँ जैसे हमारा a हो गया हमारा a माल लेते हम a b c d इसके बाद में हम b माल लेते है ठीक है v माल लेते हम c d यह माल लेते है तो देखो अभी मैं क्या लिख सकता हूँ मैं यहां पर लिख सकता हूँ कि यह जो है a subset और b है क्यों है क्योंकि a का जो भी प्रतेक अभी अभी है 27-27 मतलब जो भी अक्षर है वो हमारे सारे सारे यहां पर बिर्दमान हैं अगर हम कोई अब यव एक ही बात करें यदि हम यहां पर आगे लिखें यहां पर यदि यह जो अब यव है यह हमारा यदि यह से बिलॉंग करता है हमने यह अब यव ले लिया यह हमारा बिलॉंग कर रहा है यह से ठीक है तो हम लिख सकते हैं इसके ताट पर रहे हैं कि यह जो एह है ना ये बी से भी ब्लोग करता है क्योंकि यह जो है जब एक का अभियव है और पूरा का अभियव है पूरा एक सबसेट है बी का तो भी में बिद्मान होगा यहां तक बात समझ मैं इस आपको ठीक ये अगर आप उतारना चाहो मतलब ये उधारन वाला एक्जाम्पल जो है तो आप उतार सकते हो इसके बाद में हम एक इसी को अभी अब समुच्य खतम नहीं हुआ ठीक है अभी हमारा ये जो समुच्य है ये खतम नहीं हुआ है कि समुझ्च के बारे में और भी काफी जानकारी है आपको उप्र समुझ्च है कि ठीक है कि इसको आप नोट डाउन करें इसके बाद में और एक पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं ठीक है वह बताने बाला हूं आपको ठीक है दोस्तों तो आपको यह पॉइंट समझ में आया इस ऐसे ही साथ कुछ चार-पांच और तत्य से हैं ठीक है हमारे उप्समुझ्च को ले करके जो कि आपको जिनकी जब जिनके बारे में आप लोगों क्या है थोड़ी जानकारी होने चाहिए ठीक है तो डारेक्ट कुछ्चन करने से बहता रहे पहले आप उनको समझो कि करने करना कैसे ठीक है ताकि आप भूलना पाओ तो अभी मैंने बात की यदि ए बी का उपसमझ हो तो हम उसको इस इस चिन से परदरस्द करते हैं ठीक है यदि हम अगर जैसे अगर एस सबसेश अब भी हो तो ऐसे करते हैं, अगर ए उप समुच ना हो तो ऐसे करेंगे, ठीक, तो इस बात को लिख लेते हैं हम, यदि समुच ए समुच बी का उप समुच नहीं है तो कैसे प्रतर्सित करेंगे इसको, देख लेते हैं, इसका मतलब हुआ कि यह है, वो नौट सबसेट आफ पी यह होगा इसके बाद हम अगले टॉपिक पॉइंट की बात करते हैं, देखो क्या होने वाला है, जैसे मैंने अभी बताया आपको यह जो ए है, यह सबसेट और बी है, ठीक है तो इसमें क्या है कि जो अब यब है, वो हमारा देखो, यह में भी होगा, और एक अब यह वो हमारा, भी में बिलों करेगा, यह आपको मैं क्लियर करा चुका हूँ, ठीक है, पिशली बाद अभी, फिर उसके बाद देखो, यदि, यदि अगर बी सबसेट और अभी हो तो, अभी मेरे यहां पर बात की, यह जो है, वो सबसेट्स है, बी का, लेकिन अगर भी सबसेट्स हो, लेकिन अब पता, उपसमच्च होने के लिए, यह आवशक नहीं है, कि यह भी हो, यह आवशक नहीं है, यह वाली बात हमारी, यह आवशक है, यह वाली बात आवशक है, लेकिन यह आवशक नहीं है, अगर एसमच्च बी का, उपसमच्च है, तो यह आवशक है, लेकिन अगर यदि, इसके लिए यह ज़रूरी नहीं है, कि हमारा जो बी है, वो भी एका, उपसमच्च हो, समझो वाद को यह समुच्चे बी का हो सकता है लेकिन जिरूर नहीं कि भी अगर बी यह अगर बी एक का उपसमुच्चे हो ठीक है लेकिन अगर हो अगर ऐसा हो भी गया कि एक उपसमुच्च्च है वी एक उपसमुच्च्च इसका मतलब क्या हुआ ए और बी में अब यह बरावर ह यही तो मतलब हुआ इसका भाई यदि A B का उपसमुच्च्च है वी एक अवियाव एक फुमच्क्छ है लेकिन अवल समुच्च के लिए यह आवशक है कि यह के व्रदे कभियाव वहने चाहिए गो है कि इसकी लिए आवशक है कि एक के अवियाव, हैं एक के सभी अवियाव को टां कि अन्य highlight इसके लिए इसके लिए देखू यदि B सबसेट्स अफ ए है तो B के सभी अभियाव A में होने चाहिए इसका मतलब यह रहा A के सभी अभियाव B में होने चाहिए B के सभी अभियाव A में होने चाहिए तो अब हम इसके आधार पर कह सकते हैं कि A बरावर B है हमारा बताओ कह देंगे कह सकते हैं ठीक है यदि A सबसेट्स आफ B हो B सबसेट्स आफ A हो उसके बाद क्योंकि देखो इसके लिए हमारे यह आवश्क होती है कि A की सभी अब या B में बिदमान होने चाहिए तो इसके लिए क्या आवश्क होगा B के सभी अब यब A में होनी चाहिए जब A के अब यब B में हैं B के अब यब A में हैं तो A और B बरावर होगे हमारे और यदि A और B बरावर हैं तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि A बरावर B ठीक अब देखो इसको लिख लिए दे लिखेंगे कैसे वो देखो आप या तो आप साथ के साथ नोट डाउन कर लिया करें ठीक है मैं बोलता हूँ उसी के साथ साथ ठीक है और अगर ना लिख पाएं तो आप पहले स्क्रिंसोट ले लिया करें उसके बाद में जैसे ही स्क्रिंसोट लेकर एक लास करता हूँ उसके बाद में अभी आप लिख लिया करें तो देखो लिखते हैं देखो यदि कहां से करते हैं मैंने बताया था आपको यदि A B का उपसमुच्च्च है तो यह आवशक नहीं है कि B A का उपसमुच्च हो ठीक A के अभियब यदि B में बिद्दमान है तो ये आबश्च नहीं है कि B के सारे अभियब A में बिद्दमान हो ये बात भी किलिए रहे आपकी ठीक है? तो यहां पर हम लिखेंगे यदि A समुच्च A यदि समुच्च A समुच्च B का एक उपसमुच्च है B का एक उपसमुच्च है यदि समुच्च A समुच्च B का उपसमुच्च है तो ये आवशक नहीं है आवशक नहीं है कि तो इदी समुझ्शे 1 अभ्यम अभ्यम समुझ्शे A, समुझ्शे B का उपसमुझ्श है तो इसका मतलब ये आवशक नहीं है कि जो भी समुच्चे B है वो A का अभी अभी है वो क्या है तो देखो यदि समुच्चे A समुच्चे B का एक अभी समुच्च है तो यह आवश्रक नहीं है कि समुच्चे B समुच्चे A का अभी समुच्चे हो ठीक इसी को आगे बढ़ा के हम लिखे हैं कि यदि यदि यह सबसेट्स और भी है यह सबसेट्स और भी है तो इसमें क्या होता है इस तो समुच्चे A के पृतियक अभी हो समुच्चे A के पृतियक अभी हो समुच्चे B में होते हैं समुच्चे A के पृतियक अभी हो समुच्चे B के अभी होते हैं अभी हो समुच्चे B के अभी होते हैं लेकिन यह आवश्यक नहीं है लेकिन यह थोड़ी सी मतलब आपको लिखना जरूरी है यह ठीक है क्योंकि आप जब तक यह नहीं समझोगे कि मतलब सबसेट का मतलब क्या होता है ठीक है इसकी इसके दो चार मतलब यह जो मैं बता रहा हूं तक थे जो भी बोल सकते हूं आप इनको यह क्या होते हैं तो इससे क्या आपका कंसेप्ट क्लियर होगा नहीं बाद में ठीक है तो इसलिए में यह जरूर है कि आप यह सब नुट डाउन किया करें और साधी साध में आपको समझ समुच्च B में होते हैं ठीक है लेकिन यह आवश्र नहीं है कि समुच्च B के सभी अभियं समुच्च E में हो यह समुच्च E के अभियं हो समुच्च E के बिलकुल आवश्र नहीं है यह मैं पहले आपको बता चुगा हूँ क्योंकि इसके इसके लिए सिर्फ इसके लिए तो हम सिर्फ इतना ही कह सकते हैं कि एके अभियंब हैं एके समस्त अभियंब यह कि समस्त अभियंब बी में बिद्दमान है लेकिन बी के अब A में आ जाएं लेकिन यदी लेकिन यदी ऐसा सच हो जाए लेकिन ये वाली बात जो मैं अभी लिखाई है आपको ये वाली बात अगर सच हो जाए तो क्या होगा लेकिन यदी लेकिन यदी समुच बी के अभियव लेकिन यदी समुच बी के अभियव समुच अब बिद्दमान है या समुच अ के अभियव है तो हम कह सकते हैं कि ए ब्रावर भी है जो मैं अभी आपको समझा चका हूँ समुच अभियव हैं तो हम कह सकते हैं कि समुच तो हम कह सकते हैं कि समुच अभर समुच अभिय के समान है यह लग लू अब समुच और समुच अ Rest लगा के लग दो यह बरावर B अब अर्था लागे लिख दो ए ब्रावर पी ठीक है यहां तो पास माया ठीक है अब यह सब यह जो भी महादबासा मैंने लिखाई यहां से यहां तर ठीक है यह सारी वासा जो मैंने लिखाई इसको देखो फिर्दसित कैसे करेंगे इसको लिखो यदि A सबसेट्स और B है और B सबसेट्स और A है तो हम कह सकते हैं क्या कि A वरावर B है इसका मतलब मैंने बता दिया था इसका मतलब होता है तो हम कह सकते हैं तो हम कह सकते हैं इसका क्या होता है अर्थ होता है तो हम कह सकते हैं तो यह हमारा क्या हो गया A वरावार B मतलuloा जो भी इसका सार है न इस 4-5 láign का सार है वो यह ओदगा यदी A B का समुझ्च है B A का समुझ्च है तो हम कह سकते हैं कि A वरावर B है विल्कुल क्योंकि अगर A वरावर B नहीं होगा A वरावर B नहीं होगा तो अगर तो एक उसमोच हो सकता है लेकिन तब भी एक आप समुझ यह वाली कंडिसन नहीं आएगी लेकिन अगर यह वाली कंडिसन आ गई इसका मतलब है यह दोनों समुझे क्या है बराब रहें ठीक है यह आप नोट डाउन कर ले यह इसकी शूट ले ले बाद बहुंद डाउ किया कि इसको ताथ एंगलिस में आप इससे इथ भी बोल सकते हूं ठीक है मुँआ इस से हम इस भी बोल सब्छिफ idols फ इस यह यदी होरे यह चसशन वाल के और हरो जले जोड़ी ऑधी और कियुक्त किन कि सिर्फ यही कंडिशन हो सकती है जब यह वाली हमारे दो भी ये दो सचो अन्यता कोई भी कंडिशन ऐसी नहीं आएगे ठीक है नो डावन कर लिए तो बढ़ते हैं आगे तो देखो मैंने आपको साथ कुछ तत्थे ये करा चुका हूं ठीक है आप समझ भी गए होंगे उपसमुच्छे के बारे में समुच्छे क्या होता है कैसे प्रिदर्सित करते हैं इसके लिए क्या आवशक है क्या आवशक नहीं है यह सब बाते हैं आप समझ गए होंगे इसके बाद में एक दू तत्थे और रह जाते हैं वह बता देता हूं मैं आपको ठीक है इसके बाद मैं लिखू आप कि यह जो प्रत्यक समुझ्चे होता है ना प्रत्यक समुझ्चे अपने खुद सोयम का उप समुझ्च होगा जैसे देखो अगर यह हम ऐसे लिख दें यह वाली बात हम लेगें यह सबसेट्स ओप यह बात सही हो सकती है बिल्कुल सही हो स होंगे ना इसके अभियाब होंगे तो हम कह सकते हैं कि समुझ्च की प्रत्यक अभियाब या प्रत्यक समुझ्च तो हम कह सकते हैं प्रत्यक समुझ्च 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 होता है समुझ्च होता है समुझ्च होता है अर्थात लेखके यह लेख दो यह सब्सेट्स अब ए इसके बाद में एक लेख लो कि यह अपने पढ़ा है इसको क्या गोलते हैं इसको रिक्त समुझ बताया था मैंन आपको कि अजय को एक समुझ बताया था अधे कि अब जब प्रिते अब यह कि अबने होते हैं जब कोई अब यह रहेंगे नहीं तो ओसन्री होगा कि सकते हैं बिल्कूल कह सकते हैं इसको साफ करें और इसको इसके बारे मिलेरें देखो यह दिख समुझ है यहां से दाइन अब लिखो कि रिक्त समुझ में रिक्त समुझ में कोई अब यब नहीं होता कोई अब यब नहीं होता रिक्त समुझ में कोई भी अब यब नहीं होता तो हम कह सकते हैं तो हम कह सकते हैं कि यह जो फाई है या इसका मतलब क्या होगा हमारा रिक्त समुझ होगा तो हम कह सकते हैं फाई प्रत्यक समुझ्चे का प्रत्यक समुझ्चे का उप समुझ्चे होगा इसके बाद देखो आप एकल समुझ्चे के बारे में लग लो आप एकल समुझ्चे के बारे में एकल समुझ्चे जब केबल जब समुझ्चे में केबल एक अभी हो जब एकल से क्या लगता है देखो एकल से क्या तात पर रहे आपको सिंगल जब समुझ्चे में केबल एक अभी हो ठीक है दोस्तों समुझ्चे में केबल एक अभी हो तो वो हमारा एकल समुझ्चे क्या लाएगा तो इसे हम बात करें देखो कि यहां पर चलो ए ले लूँझ hm कि यह समुच्छ हो गया हमारा ठीक है कि इसके बाद में एक और सब्द है अधी समुच्छ कि यह सब्द और है अदीस मुच इसके बाद आप का यह जो प्रिक समुझ्च के बारे में तथे हैं यह हमारे समांप दो जाएंगा अब अधीस किसे कहते हैं देगो जब हमारा जो A है, समुच्छ A है, जदी B का अब B का अब समुच्छ होगा, ठीक है, तो जो B होगा न, वो हमारा A का अधित समुच्छ कहलाएगा, ठीक है, जब, देखो, यहां पर लिख लो, आपको समाझ दाएगा, जब A सबसेट्स ओब B, या A समुच्छ B का अब याब हो, जब, या A समुच्छ B का अब समुच्छ हो, तो यह जो B है न, यह B है, यह का अधित समुच्छ कहलाती है, यह का अधित समुच्छ कहलाता है, ठीक है, यह अधित समुच्छ है, अगर आपको आ जाएक अधित समुच्छ के बारें बताओ, तो आप यह लिख देना, यह का अधित समुच्छ कहलाता है, यह आप नोट डाउन करें तो हमारी बेसिक जो भी जानकारी है ना उपसमुच्च के बारे में यह हमारी यहां पर सम्माप्त होती है इसके बार में अभी बताने वाला हूं आपको दो-चार क्वेश्चन जो हमारे उधारन में दिये हुए ठीक तो यह नोट डाउन कर लो तो हमारे जो बेसिक उधारन दिये हुए है ना पहले तो इनको समझते हैं पिर इसके बाद में समुच्च के बारे में और थोड़ी वह जानकारी है या समुच्च के परकार से भी है वह आप देख लेना अभी कल करा देंगे फिर बढ़ेंगे पिर ना वली की ओर ठीक है द वरे को एक कोई एकजमपल लेता हूँ आपको जैसे हमने पहला एकजमपल ले लिया कि हमेरा जो एक समुच्च है एक यसके यह तीन अव्य व्यविव लिय कि इसके बाद मैं हमेरा एक उतले हैं भी है ठीक रसा हम रूस्तर फॉर्मist फॉर्मोल लिग देते हैं ऑक्स such that x अभी अब या x संक्या लिख लूँ x संक्या x जो है वो संक्या 6 के 6 से छोटी बिसम संक्या है यह हमारा question रोगा ठीक है तो बताओ ए और b के बीच एक a b का समुच्चे है या नहीं है तो देखो यदि हम a समुच्चे b की बात करें यह समुच्चे b की बात करें तो यह हमारा देखो x से छोटी संक्या बताओ आप कितनी होने वाली है यदि एक से छोटी बिसम संक्या हो की बात करें तो हम यह तीन ही आएगी है हमारी एक तीन पांच यह तीन यह और को बिसम संक्या है जो 6 से छोटी हो नहीं है यह तीन ही है एक तीन पांच यह तीन ही संक्या है लिखेंगे यह वरावर भी है अत्य यह वरावर भी है अच्छा मैं इसको लिखने का एक बताया था मैं इन तरीका क्या होता देखो तो वो होने वाला है a subset of b or b subset of a यदि और केबल यदि या फिर बोलते है if इसको क्या बोलते है इसको या तो इफ भी बोल सकते हो इसको यदि और केबल यदि भी बोल सकते हो यदि a बनावर भी है ठीक है यह सोच्छिए मैं आपको ठीक है तो देखो कुछ एक्जाम्बल और भी दे रहे होंगे वो आप देखना वह आप सौल करके देखना कि मतलब होते हैं नहीं होते हैं आपको अगर नहीं होते तो वह मैं बताने वाल बता दूंगा आपको next class में ठीक है और अगर होते हैं तो यह तो अच्छी बात हैं और कुछ घात्समुच बगरा जो भी दे रहें बूकल क्लियर कराते हैं इसके बाद में हम कल ही जंग जो भी हमारे उधारन कराने के बाद में प्रसमाले के सबार ले लेंगे तो आप आज जो भी कराया यह सारा आप रिवाइज करना इसके पहले भी मैं करा चुका यहां से clear होगी ठीक है ना अगर यह आपकी clear है ना तो यहीं से आपको यह concept clear होगे क्योंकि अगर जब यहाँ आपकी 11 कमजोर होगी ना तो थोड़ी सी problem आ सकती है आपको 12 में जा करें ठीक है तो इसके लिए आवेश है कि आप यह जो मैं करा रहा हूं 11 का portion यह आप अच्छे होगा यह आप वीडियो बाद में दिया फिर आप हो सके आप रिकॉर्ड वीडियो बाद में देख रहे हूं काफी दिन बाद ठीक है ना तब भी तो जब जब भी देखें आप यह बात ध्यार रखें कि आप इसके नोट जरूर बना लें ठीक है काफी important रहने वालें यह सा लिंक शेयर कर दिया करो ठीक है ताकि वो भी सभी क्लास ले सकें और हमारी सायद बायलोजी बगराए क्लास भी दो दिन में स्टार्ट हो जाएंगी ठीक है तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में ठीक है दोस्तों दन्यवाद